देखेंगे दिव्यांग जन विवाह प्रोचाहन योजना 36 सरकार द्वारा एक लाख रुपए तक की प्रोचाहन राशी का प्रावधान किया गया है तो दिव्यांग जन विवाह प्रोचाहन तो दिव्यांग जन विवाह प्रोचाहन योजना राज्य साशन द्वारा दिव्यांग जन विवाह प्रोचाहन योजना के तहट दिव्यांग यूवक यूवतियों द्वारा विवाह किये जाने पर एक लाख रुपए तक की प्रोचाहन राशी दी जाएगी इस योजना के तहट दिव्यांग युवक युवतियों दोरा विवाह किये जाने पर युवक या युवति में से कोई एक अगर दिव्यांग हो तो 50,000 रुपए एवं यदि दोनों दिव्यांग होने होते हैं तो एक लाख रुपए तक की प्रोच्छाहन राशी एक की जाएगी दिव्यांग जनों को समाज कल्याण विभाग द्वारा दिव्यांग जनों के लिए संचालित दिव्यांग जन विवाह प्रोच्छाहन योजना के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है पात्रता रखने वाले दामपत्तियों से आगरह किया गया है कि योजना का लाब लेने हे तु ओनलाइन अथ्वा अपने जन्पद पंचायाद कार्यालय के माध्यम से या सीधे उप संचालक समाज कल्याण कार्यालय में आवेदन जमा कर सकते हैं दिव्यांग जन्पद प्रसाहन योजना प्रोसाहन योजना प्रोसाहन राशी की पात्रता के लिए दमपत्ती में से किसी एक दिध्यांग रेक्ति को 36 गड़ का मूल निवासी होना अनिवार है और दिध्यांगता जो है वो 40 प्रतिशत से अधिक होनी चाहिए विवाह के समय युवक की आयू 21 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए और 45 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए दमपत्ती का विवाह संस्कार प्रतलित सामाजिक रीती रिवाज के अनुसार हुआ हो या सक्षम न्याले द्वारा कानूनी विवाह किया गया हो दमपत्ती में से कोई सदस्य आयकर दाता की स्रेनी में नहीं होना चाहिए पात्रता रखने वाले दमपत्ती को निरधारिक प्रपत्र में आवश्यक दस्तावेजों एवं प्रमान पत्रों के साथ विवाह के अधिक्तम 6 माह के भीतर आवेदन पत्र प्रस्पुत करना अनिमा तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर चाहते हैं कि वीडियो दूसरों तक भी पहुंच सके तो इसे शेयर करिए और इसी तरह की टॉपिक पे आप अगर वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं औ और हमारे आने वाली वीडियो की नोटिसिकेशन चाहते हैं तो बेल आइकाउन को प्रेस कीजिए और अगर आप टॉपिक पे डिटेंड वीडियो चाहते हैं तो हमारे चैनल को आप जॉइन कर सकते हैं केवल 29 रुपाय प्रतिमाह में धन्यमाद